Hello friends and welcome to our channel. So friends, आज हम का हमारा जो वीडियो है trigonometry का Part-3। इसके पहले हमने दो पार्ट बनाए थे, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में हमने बात की थी trigonometry के बेसिक्स, एप्लीकेशन, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में। सेकंड पार्ट में बात की थी trigonometric ratios with some specific angles, मतलब साइन थर्टी डिग्री, कॉस सिक्सटी डिग्री, मतलब ये सब के बारे में बात की थी, डिटेल में बात की थी। उनका प्रूफ भी देखा था कि ये वैल्यूज़ कहाँ से आ रही है, जनरेट कैसे हो रही है। ऐसा ही नहीं कि सिर्फ आपको रटा लिया था, पूरा आपको प्रूफ भी दिया था, जिससे आपको ये लर्न करना भी ईजी हो गया था। उस वीडियो में हमने वो भी बात की थी। उस वीडियो में हमने ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ के बारे में बात की थी, उनका भी प्रूफ देखा था। और इस वीडियो में हम जो करने वाले हैं वो है prove that क्वेश्चंस। ये जो है trigonometry के चैप्टर में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। इस ब-, इस पार्ट में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और बच्चे इस चैप्टर से डरने लगते हैं या इस चैप्टर को अवॉइड करना शुरू कर देते हैं। उसके पहले का जितना भी है सारा कुछ इजी है और हो जाता है। ये prove that क्वेश्चंस होने में बहुत तकलीफ होती है, बहुत स्टूडेंट्स को तकलीफ होती है। तो इस वीडियो में हम चार क्वेश्चंस करेंगे। C B A के, CBSE के टेक्स्ट में से चार क्वेश्चंस लूँगा मैं prove that के, चार सॉल्व करेंगे, चारों चार आपको। और मैं आपको ये कहना चाहूँगा प्लीज़ ये वीडियो पूरा देखिएगा, पूरा देखिएगा तो ही आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। इस वीडियो में चार क्वेश्चंस करेंगे और चार क्वेश्चंस में आपका prove that वाले क्वेश्चंस सॉल्व करना आपके बाएं हाथ का खेल हो जाएगा। आपको समझ में आ जाएगा क्या करना है। ये आपको समझ में आना बहुत ज़रूरी है। prove that क्वेश्चंस को करते कैसे है, बस ये समझ में आ गया फिर तो आप चलते जाएंगे चलते जाएगा, आंसर आ ही जाएगा। और थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो गया तो आप देख लेंगे और आपका क्लियर हो जाएगा। और आप कभी भूलेंगे नहीं, एग्जाम में कितना भी हार्ड क्वेश्चन पूछ लेंगे आपको तकलीफ नहीं होगी। तो let's start. और स्टार्ट करने से पहले रिवाइज कर लेते हैं इस prove that क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हमको लगेंगे। पहला फॉर्मूला है, तीन आइडेंटिटीज है पहले trigonometry की, sine square A plus cos square is equal to one. दूसरी आइडेंटिटी है one plus tan square is equal to sec square A. तीसरी आइडेंटिटी है cot square A plus one is equal to cosec square A. फिर हमारी ये दो formula tan A is equal to sine A upon cos A, cot is equal to cos A upon sine A. और इनके अलावा, अलावा ये भी हमारे जो अलजेब्रिक आइडेंटिटीज है वो भी अप्लाई होगी। A square minus B square is A plus B into A minus B, A plus B the whole square is A square plus two A B plus B square, A minus B the whole square B, A square minus two B plus B square, यहाँ पे माइनस हो जाएगा। और ये हमारा ये भी आइडेंटिटी यूज होता है, A cube minus B cube is equals to A minus B into A square plus A B plus B square. तो आपको अलजेब्रिक आइडेंटिटीज, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज और ये दो फॉर्मूला, इतना तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इतना हो-, होगा पता तो आपको, अ, हिंट मिलती रहेगी, क्यों प्रोडक्ट क्वेश्चंस में आप कभी भी अटकेंगे ना, आप जब भी आर एस एस सोचेंगे और इन आइडेंटिटीज को याद करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ हिंट तो मिल ही जाएगी, क्योंकि हिंट मिलना ज़रूरी है। तो इतना हमने देख लिया है। अभी फटाफट से हमारा क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमारा sine theta minus cos theta plus one upon Sine theta plus cos theta minus one is equals to one upon sec theta minus tan theta. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे नज़रिए में, वेरी इंपॉर्टेंट। देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। पहले कोई भी prove that क्वेश्चन है उसको स्टडी कर लो। एल एच एस देखो, आर एच एस देखो। एल एच एस में है साइन कॉस वो सब है, आर एच एस में हमारा सेक और टेन। मतलब पहली हिंट मिल गई कि हमको ये जो है साइन और कॉस उसको टेन या सेक में कन्वर्ट करना है। टेन में कन्वर्ट करना इजी होता है। टेन में कन्वर्ट करने क्या करना पड़ेगा, ये दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में अगर कॉस थीटा से डिवाइड कर लूँ तो sine theta upon cos theta is tan theta, cos theta upon cos theta minus one हो जाएगा और one upon cos theta sec theta. मतलब हमको दोनों चीज़ सेक थीटा और ये जो हमारा एल एच एस है वो सेक थीटा और टेन थीटा में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये हमारा आर एच एस देख के हमको पहली हिंट मिल गई कि क्या करना है कि कॉस थीटा से एल एच एस को डिवाइड करना है। तो लेट्स स्टार्ट। हमारा, हमारा एल एच एस है वो है sine theta minus cos theta plus one और इसको मैं कर रहा हूँ कॉस थीटा से डिवाइड दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर। ये भी है sine theta plus cos theta minus one upon cos theta. Individually divide कर लेते हैं, implies sine theta upon cos theta minus cos theta upon cos theta plus one upon cos theta. Upon में आएगा हमारा sine theta upon cos theta plus cos theta upon cos theta minus one upon cos theta. Okay, अब हमारा नेक्स्ट करते हैं sine theta upon cos theta हो जाएगा हमारा टेन थीटा। ये ऐसा cos theta cos theta cancel, minus one plus sec theta, one upon cos theta sec theta, sine theta upon cos theta is tan theta, ये भी कैंसिल हो गया, plus one minus sec theta. तो ये हमारा पहला काम हो गया। फिर से मैं आर एच एस को देख रहा हूँ, आर एच एस में है one upon sec theta minus tan theta, मतलब सेक थीटा और टेन थीटा साथ में है, तो यहाँ भी हम साथ में कर लेते हैं। तो होगा हमारा tan theta plus sec theta minus one और यहाँ पे है tan theta minus sec theta plus one. अब यहाँ पे आर एच एस को फिर से देख रहा हूँ तो सेक थीटा पहले है, तो वो ही कर लेते हैं, sec theta plus tan theta minus one upon minus sec theta plus tan theta plus one.
अब अब आगे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे है one upon sec theta minus tan theta R H S में, और यहाँ पे उसके अलावा भी बहुत सारे है। अब क्या करेंगे, जब भी आप अटके मतलब आप आइडेंटिटीज़ के बारे में सोचना शुरू कर दो कि यहाँ पे क्या अगर मैं आइडेंटिटीज़ अप्लाई कर सकता हूँ इस इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, तो मुझे यहाँ पे वन दिख रहा है। अब देखो यहाँ पे आइडेंटिटीज देखो क्या है, one plus tan square theta is equal to sec square theta. मतलब अगर टेन स्क्वायर को मैं अगर left hand side right hand side ले जाऊँ तो क्या होगा, sec square A minus tan square is equal to one. तो वन को मैं लिख सकता हूँ sec square A minus tan square A. तो आइडेंटिटीज से हमको हिंट मिल गई। जब भी आप कंफ्यूज हो आइडेंटिटीज के बारे में सोचना शुरू कर दो, तो वन के बजाय मैं वो लिख सकता हूँ और उससे कुछ ना कुछ तो हमारा हो ही जाएगा। तो हमारा नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं। तो sec theta plus tan theta, अब मैं दोनों साइड करने में से अवॉइड कर रहा हूँ। मैं पहले ऊपर न्यूमरेटर में ही ये जो आइडेंटिटी वो अप्लाई कर रहा हूँ। तो ये होगा हमारा sec square theta minus tan square theta one के बजाय, और नीचे जो है वही रहने देते हैं। अब बोलेंगे कि आपने ऐसा क्यों किया, आपको आगे पता चल जाएगा। पर आप क्या कर सकते हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू का, आप दोनों दोनों अगर जगह आप अप्लाई कर भी लो या आइडेंटिटी, तो आप आगे करते जाएंगे, फिर आपको पता चल जाएगा कि नहीं कुछ तो गड़बड़ हुई है। तो आप आगे जाके, मतलब ये आपका ट्रायल एंड एरर मेथड है इसमें, ये तो मानना पड़ेगा कि इसमें ट्रायल और एरर होता है। तो अगर अब यहाँ पे ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये है A square minus B square, देखा तो आपके एल्जेब्रिक आइडेंटिटी लग रही है यहाँ पे। तो A square minus B square क्या होता है, A plus B into A minus B. तो जब भी एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज लगे तो लगा दे, ऐसा मैं बोल रहा हूँ। तो ये होगा हमारा sec theta plus tan theta minus A square minus B square को लिख सकता हूँ A plus B into A minus B sec theta minus tan theta upon में जो है वो मैं लिख रहा हूँ sec theta plus tan theta plus one. अब दूसरा rule, prove that question solve करते करते आपको कभी भी दिखे कि कुछ कॉमन निकल रहा है, देखो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको sec theta plus tan theta sec theta plus tan theta, मतलब कॉमन निकल सकता है। तो कॉमन जब भी कॉमन निकले तो कॉमन निकाल लेने में फ़ायदा होता है, तो कॉमन निकाल ले, ऐसा मैं बोल रहा हूँ। तो ये होगा हमारा sec theta plus tan theta, मैंने कॉमन ले लिया। अब क्या बचेगा ध्यान से देखें, one minus ब्रैकेट यहाँ पे लगा देता हूँ मैं। ये क्या है हमारा, यहाँ ये तो मैंने कॉमन ले लिया है, मतलब ये होगा हमारा कुछ नहीं बचेगा और यही बचेगा सिर्फ हमारा। तो यहाँ पे बचेगा हमारा sec theta minus tan theta, क्योंकि मैंने sec theta plus tan theta common ले लिया, तो ये वन माइनस और ये जो बचा हुई है। कॉमन लेने में हमारा सॉल्यूशन करने में सारे क्वेश्चन में तो नहीं बोल सकते, पर लगभग नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन में काम हमारा इजी हो ही जाता है कॉमन लेने में, कॉमन लेने से। अब ध्यान से देखो कुछ हो रहा है। अब देखो मैं यहाँ फिर से लिखता हूँ आपको दिखाने के लिए, tan theta one minus bracket open कर लेते हैं तो ये होगा minus sec theta plus tan theta, और नीचे आ जाएगा हमारा minus sec theta plus tan theta plus one. Minus sec theta minus sec theta, tan theta tan theta, one one, cancel cancel होके क्या बचा हमारा sec theta plus tan theta. But R H S में क्या है, आर एच एस में तो है one upon sec theta minus tan theta, और यहाँ पे आ रहा है हमारा sec theta plus tan theta. तो अब क्या करें, अब आर एच एस में जो हमको रिक्वायरमेंट है वो मैं ला ही सकता हूँ ना। अगर मैं दोनों side sec theta minus tan theta से डिवाइड और मल्टीप्लाई कर लो तो मुझे जो रिक्वायरमेंट दिख रही है आर एच एस में वो हमारा मेरा आ गया। अब sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta क्या होता है हमारा, a plus b into a minus b, फिर से हमारा आइडेंटिटी लग गई a square minus b square, तो sec square theta minus tan square theta upon sec theta minus tan theta. What is sec square theta minus tan square theta, identity लग गई हमारी, वन आ जाएगा। अभी अभी हमने पहले देखा वन के बजाय हमने लिखा, लिखा था sec square theta minus tan square theta, अब फिर से sec square theta minus tan square theta आ गया, तो उसके बजाय मैंने वन लिख लिया और यहाँ पे आ जाएगा sec theta minus tan theta. अब एग्जाम में हो सकता है, पॉसिबल है कि यहाँ तक ही पूछे आपको कि prove that R H S में one minus sec theta one upon sec theta minus tan theta के बजाय क्या आ जाए हमारा, सिर्फ sec theta plus tan theta, तो ये भी हो सकता है। नहीं तो ये भी जो हमको इस क्वेश्चन में बोला है यहाँ पर तक भी हमको पूछ सकते हैं। ये होगा is equals to R H S, therefore L H S is equals to R H S. मेरे हिसाब से ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है CBSE के टेक्स्ट में, prove that क्वेश्चंस में। चलो रंग बदल लेते हैं पेन का।
ले लेता हूँ मैं अभी black. Yes, second question, second question है हमारा tan theta upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta is equals to one plus sec theta into cosec theta. चलो इस, इस चारों क्वेश्चन में आपको लगभग जितनी भी टिप्स चाहिए prove that क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको मिल जाएगी। पहले सारे आइडेंटिटीज, एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज और फॉर्मूलाज आपको पता होने चाहिए। फिर दूसरा हमारा ट्रिक क्या था कि जो भी prove that क्वेश्चन दिया उसको पहले R H S, L H S दोनों को अच्छे से स्टडी करो। यहाँ पे एल एच एस में हमारा टेन, कॉट ये सब है और आर एच एस में सेक और कोसेक है। तो अब सेक और कोसेक और टेन और कॉट है, तो इससे हमको थोड़ी हिंट क्या मिल रही है कि ये टेन और कॉट में रखने में फ़ायदा नहीं है। पहला स्टेप क्या करेंगे कि टेन और कॉट को हटा के साइन और कॉस में कर देंगे। सेक और कोसेक, सेक और सेक क्या होता है वन अपॉन कॉस, और कोसेक क्या होता है वन अपॉन साइन। मतलब यहाँ से हमको मिल, हिंट मिल रही है आर एच एस से कि यहाँ पे टेन कॉट के बजाय हम अगर साइन कॉस में कन्वर्ट कर ले एल एच एस को तो इससे कुछ ना कुछ तो हमारा आगे हम बढ़ ही पाएँगे। तो पहला स्टेप क्या है, आर एच एस को स्टडी करो, उसके हिसाब से पहला स्टेप डिसाइड करो। तो मैं कर रहा हूँ पहला स्टेप हमारा टेन थीटा को लिख लेते हैं हम sine theta upon cos theta, one minus cot theta को लिख लें cos theta upon sine theta plus cot theta हमारा cos theta upon sine theta, one minus sine theta upon cos theta. अब ये हमारा हो गया पहला स्टेप। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं हम, यहाँ पे एलसीएम ले सकते हैं डिनोमिनेटर में, तो डिनोमिनेटर में भी एलसीएम ले लेते हैं, तो उससे देखते हैं क्या होता है। एलसीएम जहाँ भी लेने वो ज़रूरी, तो एलसीएम ले लेना हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा। तो एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पे upon sine theta plus cos theta upon sine theta upon cos theta minus sine theta upon cos theta. चलो एलसीएम भी ले लिया। अब ये बहुत सारा अपॉन हो रहे हैं, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सिंप्लीफाई मतलब सिंपली लिख लेते हैं, जिससे हमको आगे क्या करना है उसकी थोड़ी अंदाज़ा हो। Sine theta upon cos theta, अब नीचे ये मेन अपॉन है, उसके अपॉन में जो भी है उसको हम उल्टा लिख लेंगे, तो ये होगा उल्टा हमारा sine theta upon sine theta minus cos theta, plus आ जाएगा बीच में cos theta upon sine theta. ये हमारा मेन अपॉन है, उसके नीचे जो भी है उसको हम उल्टा लिख लेंगे, तो cos theta upon cos theta minus sine theta.
अब ये साइन और साइन मल्टीप्लाई कर लेते हैं। नेक्स्ट टाइम हमारा ये होगा sine square theta upon cos theta sine theta minus cos theta plus cos square theta upon sine theta cos theta minus sine theta. Okay, अब देखते हैं कि मैंने बोला था कि अगर कुछ भी कॉमन निकालने के चांसेस हो तो कॉमन निकाल लेने में फ़ायदा है। मैं यहाँ पर मुझे दिख रहा है sine theta minus cos theta, यहाँ पे मुझे दिख रहा है cos theta minus sine theta. मतलब अगर मैं इस यहाँ पे माइनस वन से मल्टीप्लाई कर लूँ तो ये हो जाएगा sine theta minus cos theta. क्यों हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो साइन स्क्वायर थीटा अपॉन ये तो इसको ऐसे ही रहने देते हैं। दोनों साइड में माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, into minus one into minus one, तो ये प्लस की बजाय क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ऊपर तो कॉस स्क्वायर थीटा ही रहेगा, नीचे साइन थीटा माइनस वन से मल्टीप्लाई होने के कारण ही हो जाएगा sine theta minus cos theta. हम्म, तो ये देखो ये दोनों सेम आ गए, मतलब इसको अभी कॉमन निकाल सकते हैं। तो मैं निकाल रहा हूँ one upon sine theta minus cos theta. Common निकालने के बाद क्या बचेगा हमारा, sine square theta upon cos theta minus cos square theta upon sine theta. फिर से यहाँ पे एलसीएम लेना में फ़ायदा है, तो एलसीएम, एलसीएम लेना, कॉमन लेना, ये सब prove that क्वेश्चंस के ट्रिक्स में से आते हैं। और कुछ भी ना समझ में आया, कुछ भी ना एलसीएम का कुछ आ रहा है ना कुछ हो रहा है, तो फिर आइडेंटिटीज़ के बारे में सोचना पड़ेगा कि कोई आइडेंटिटीज़ तो मैं नहीं लगा सकता कुछ अरेंज करके। अगर अरेंज करके ये कि जि-, जिससे आपको वन दिख रहा है, उसके पहले क्वेश्चन में वन दिख रहा था, उसके बदले हमने क्या रखा, आइडेंटिटी रख दी उसके सूटेबल, टेन और सेक के सूटेबल वन था तो उसके सूटेबल आइडेंटिटी थी सेक स्क्वायर है minus tan square is equal to one, तो सूटेबल भी होना चाहिए। फटाफट यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं, ये हो जाएगा हमारा sine cube theta minus cos cube theta upon sine theta into cos theta. Cos theta into sine theta या साइन थीटा कॉस थीटा फर्क होता नहीं है। देखो A cube minus B cube, मैंने बोला था अलजेब्रिक आइडेंटिटीज और ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज आपको पता होना चाहिए, ये सब अप्लाई होते रहेंगे prove that क्वेश्चंस में। तो जो भी है वो लिख लेते हैं, sine theta minus cos theta. अब what is A cube minus B cube, ये है sine, sine cube theta minus cos cube, मतलब A cube minus B cube. तो मैंने लिखा था यहाँ पे A cube minus B cube होता है A minus B into A square plus A B plus B square. तो यहाँ पे अप्लाई कर लेते हैं, इसको लिख लेते हैं ए माइनस बी मतलब sine theta minus cos theta into A cube मतलब sine square theta minus, uh, plus A B मतलब sine theta into cos theta plus b cube मतलब कॉस स्क्वायर थीटा और बी स्क्वायर मतलब। अपॉन ये आ जाएगा sine theta upon cos into cos theta. A minus b into a square plus a b plus b square. ओहो, कट हो गया हमारा। चलो, और sine square theta plus cos square theta identity हमारी पहली सबसे इंपॉर्टेंट वन हो जाता है। तो ये हो जाएगा one plus sine theta into cos theta upon sine theta into cos theta. ओ, अब डिवाइड कर लेते हैं इंडिविजुअली तो one upon sine theta into cos theta plus sine theta into cos theta upon sine theta into cos theta. Cut हो जाएगा तो हमारा बचेगा लास्ट में one upon sine theta into cos theta. Yes, और, और यहाँ पे प्लस वन भी आएगा। और one upon sine theta cos theta क्या होता है, वन प्लस मैं लिख लेता हूँ sec theta into cosec theta जो हमको रिक्वायर है, क्योंकि वन अपॉन कॉस थीटा होगा सेक थीटा और वन अपॉन साइन थीटा होगा cosec theta, which is equals to R H S, therefore L H S equals to R H S. ये दोनों क्वेश्चन जो करवाए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने के चांसेस बहुत हाई है, क्योंकि इसमें बहुत सारे आइडेंटिटीज लगती है और बहुत सारा दिमाग भी अप्लाई होता है। थर्ड क्वेश्चन करते हैं, ये रिलेटिवली दोनों क्वेश्चन से इजी है पर इंपॉर्टेंट है। क्या है हमारा question, under root of one plus sine A upon one minus sine A is equals to sec A plus tan A. हम्म, पहला हमारा स्टेप क्या है कि L H S R H S को स्टडी करना। एल एच एस में साइन है, आर एच एस में हमारा सेक और टेन है। ये पहली हिंट मिल रही है, मतलब साइन के बजाय हमको टेन लाना होगा या सेक लाना होगा। और फिर हमारा दूसरा जो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि यहाँ पे अंडर रूट नहीं है, आर एच एस में आप देख रहे हैं तो कुछ अंडर रूट नहीं है, आर एच एस में अंडर रूट है। तो अभी मतलब हमारा पहला हिंट क्या है, टेन है सेक है तो बराबर है। तो मेरे हिसाब से पहला हमारा काम क्या है कि रूट को हटाना है मुझे। अब रूट हटाने का तरीका क्या है, रूट हटाने का तरीका क्या है कि अगर अंडर रूट हो और यहाँ पे अगर मैं ए स्क्वायर हो तो स्क्वायर और रूट कैंसिल होके ए हो जाएगा था, ये तो हमको बताइए। तो यहाँ पे अगर ये जो टर्म है वन प्लस साइन है upon one upon one minus sine है, अगर यहाँ पे अगर कोई स्क्वायर वाली टर्म आ जाएगी तो वो अपने आप रूट को कैंसिल आउट हो जाएगा उससे अपने आप। और वो करने के लिए वो करने के लिए हमारा सबसे इजी तरीका है, क्योंकि देखो यहाँ पे मैं आपको इजी तरीका दिखाई देता हूँ। हिंट क्या है कि मुझे ये रूट नहीं चाहिए क्योंकि मेरा आर एच एस में रूट नहीं है।
अब मैं रूट कैसे हटाऊँ? सिंपल तरीका है, क्योंकि देखो यहाँ पे वन प्लस साइन है, वन माइनस साइन है, तो साइन टर्म सेम है पर साइन अपोजिट है। जब भी टर्म सेम और साइन अपोजिट हो तो हम नीचे वाले टर्म के अपोजिट टर्म से आ, हाँ नीचे वाले से अपोजिट टर्म से हम ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर ले तो इससे हमारा कुछ ना कुछ काम हो ही जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप ये हो जाएगा one plus sine A into one plus sine A, क्या होता है हमारा one plus sine A the whole square. नीचे हमारा one minus sine A into one plus sine A मतलब one minus sine square A. हम्म, अब देखो what is one minus sine square A, सवाल है मेरा। पहली आइडेंटिटी याद करो, sine square A plus cos square A is equals to one. अगर साइन स्क्वायर ए को मैं इस साइड ले आऊँ राइट हैंड साइड, तो क्या होगा cos square A is equals to one minus sine square A, मतलब one minus sine square A is equals to cos square है। यहाँ पे हमारी आइडेंटिटी अप्लाई होगी पहली, और ये भी हम जैसा है वैसा लिख लेते हैं। अब दोनों बाजू मेरा स्क्वायर टर्म्स आ गए, मतलब मैं रूट को आसानी से हटा सकता हूँ। तो रूट को हटा लेते हैं, ये हम इंडिविजुअली रूट अप्लाई कर देते हैं, काम करते हैं दोनों टर्म्स में, जिससे आपको समझने में आसानी हो। तो under root of one plus sine A whole square upon under root of cos square A, ये स्क्वायर और रूट कैंसिल, तो ये हो जाएगा वन प्लस साइन ए, ये स्क्वायर और रूट कैंसिल, ये हो जाएगा कॉस ए। इंडिविजुअली डिवाइड कर लेते हैं तो one upon cos A plus sine A upon cos A, क्या हो गया हमारा sec A plus tan A, which is the required R H S. Third question relatively easy है, देखो ज़्यादा कुछ करना नहीं है, पर इसमें सोचना पड़ेगा। हिंट क्या है कि सेक ए टेन है, ये हमारा पहला हिंट है, पर सबसे इंपॉर्टेंट हिंट क्या है कि यहाँ पे रूट है यहाँ पे रूट नहीं है, तो मुझे रूट निकालना है। अभी रूट कैसे निकालूं मैं? अब ये मैं दिख रहा हूँ टर्म क्या है, वन प्लस साइन है। रूट कैसे निकलता है कि स्क्वायर टर्म हो अंदर और ऊपर अंडर रूट हो तो ये दोनों कैंसिल हो जाते हैं। तो यहाँ पे है वन प्लस साइन है, वन माइनस साइन है, टर्म सेम है पर साइन अपोजिट है, मतलब उससे मुझे अंदाजा हो गया कि कॉन्जुगेट मल्टीप्लाई कर लेता हूँ मैं, और डिनोमिनेटर का हमें अपोजिट साइन वाला कॉन्जुगेट मल्टीप्लाई करना होता है। और वन माइनस साइन है, वन प्लस साइन है, मतलब A minus B A plus B हमारा हो गया A square minus B square, one plus sine A into one plus sine A, one plus sine A the whole square, दोनों साइड रूट अप्लाई किया, हमारा आंसर आ गया। फोर्थ एंड लास्ट क्वेश्चन, इस रंग भी बदल देते हैं लास्ट क्वेश्चन के लिए, फोर्थ। ये वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन, होप कर रहा हूँ कि आपको समझ में आ रहा है और समझ में भी आ रहा है और पता भी चल रहा है कि कैसे trigonometry के prove that क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
हमारा क्वेश्चन है sine theta minus two sine cube theta upon two cos cube theta minus cos theta is equals to tan theta. Okay, let's start. तो पहले L H S R S से स्टडी किया, यहाँ पे है साइन और यहाँ पे है टेन, मतलब मुझे डिवाइड करना है। कॉस से डिवाइड कर लूँगा तो मेरा काम हो जाएगा, क्योंकि sine theta upon cos theta is tan theta, sine theta upon cos theta is tan theta, ये हमको मुझे पता है। तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में डिवाइड कर लेता हूँ। यहाँ पे और, और एक ये भी कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं कि देखो यहाँ पे है साइन थीटा और यहाँ पे है साइन क्यूब थीटा, मतलब साइन थीटा कॉमन आएगा, यहाँ पे है cos theta, cos cube theta और कॉस थीटा मतलब कॉस थीटा, मतलब sine theta cos theta, sine theta numerator से कॉमन, कॉस थीटा डिनोमिनेटर से कॉमन। तो दोनों तरीके से आप कर सकते, डिवाइड कर लो या कॉमन निकाल लो। मैं कॉमन निकाल रहा हूँ, पहला स्टेप में मैं कॉमन निकाल रहा हूँ, ये होगा one minus two sine square theta upon cos theta two cos square theta minus one. Cos theta यहाँ पे साइन थीटा कॉमन निकाल लेगा, one minus two sine cube के बदले स्क्वायर आ जाएगा, कॉस क्यूब के बदले स्क्वायर आ जाएगा, cos theta two cos square theta minus one. Common निकाल ले, डिवाइड कर ले। आर एच एस में हमको पता चल रहा है कि मुझे टेन चाहिए, मतलब डिवाइड करना है या कॉमन निकल रहा है, बाकी तो हम डिवाइड ही करते हैं, पर यहाँ पे कॉमन निकला है इसलिए हमने कॉमन निकाल लिया। ये तो दो तीन स्टेप का ही क्वेश्चन है, बट कंफ्यूजिंग थोड़ा है इसलिए मैंने ये भी क्वेश्चन ले लिया कि सब कुछ तो हो जाएगा पर यहाँ पे पता नहीं चलेगा क्या करना है। अब आप देख रहे हैं कि टेन थीटा आ रहा है, आर एच एस में भी टेन थीटा है, पर आर एच एस में ये सब नहीं है, one minus two sine square theta two cos square theta minus one. अब क्या करूँ मैं, अब ये तो कन्फ्यूजन बात हो गई। मैंने बोला था नहीं, ये थोड़ा इजी क्वेश्चन है पर थोड़ा ट्रिकी है। टेन थीटा मेरा आर एच एस आ रहा है पर ये मुझे आ रहा है, मुझे ये इसको निकालना है बस, तो कैसे निकालूँ मैं। अब जब भी मैंने बोला, जब भी आप अटके क्वेश्चन में जहाँ L C M L C M common वॉमन कुछ कुछ है ही नहीं, कुछ हो ही नहीं रहा कि तो क्या करें, तब आप आइडेंटिटीज़ को याद कर लें, और आइडेंटिटीज़ भी वही होने चाहिए जो रिलेटेबल हो। अब साइन थीटा और कॉस थीटा के रिलेटेबल आइडेंटिटी क्या है कि sine square theta plus cos square theta is equals to one, और यहाँ पे वन मौजूद है, वन के बजाय मैं लिख सकता हूँ sine square theta plus cos square theta. ओ आइडेंटिटीज से मेरा काम हो जाना चाहिए, मुझे पूरा भरोसा है, हो ही जाएगा वैसे तो। बट जब भी कुछ समझ में ना आए तो सहारा किसका ले, आइडेंटिटी का ले, तीनों में से कोई आइडेंटिटी तो अप्लाई हो ही जाएगी। रिलेटेबल देखना है कि रिलेटेबल क्या है, मुझे मुझे टेन थीटा चाहिए, मुझे ये सब निकालना है, इसलिए मैंने sine square theta plus cos square theta वाली आइडेंटिटी अप्लाई कर रहा हूँ, वन के बजाय मैं लिख सकता हूँ।
होप आप बोर नहीं हो रहे हैं और आप यहाँ तक अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आपका तो समझ लीजिए काम हो गया, अब आपको trigonometry बहुत इजी लगेगा। अब sine square theta minus two sine square theta क्या होता है? Sine square theta minus two sine square theta होता है हमारा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, क्योंकि one minus two is minus one plus cos square theta, two cos square theta, ये मैं पहले ब्रैकेट ओपन कर लेता हूँ जिससे थोड़ा इजी हो जाए समझना, minus sine square theta minus cos square theta, okay. Two cos square theta minus cos square theta is cos square theta, तो हो जाए हमारा minus sine square theta plus cos square theta upon cos square theta minus sine square theta. हाँ देखो काम हो गया, माइनस साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ भी माइनस साइन स्क्वायर थीटा, यहाँ भी प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, यहाँ भी प्लस कॉस स्क्वायर, मतलब ये कैंसल कैंसल हो गया हमारा। वो तो मैं ही चाहता था कि मुझे कैंसिल करना है कुछ भी तरीके से, तो टेन थीटा आ गया, मतलब is equals to R H S, therefore L H S is equals to R H S. अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। रंग बदल देता हूँ, please please like share and subscribe. अरे यार चैनल को सब्सक्राइब करो, नया नया चैनल है, मोटिवेशन मिलेगा मुझे। अगर आप यहाँ तक देख ही रहे हैं तो please subscribe, like share and subscribe please. थोड़ा बराबर लिख लूँ, हम्म, प्लीज़ थोड़ा मैंने गंदा लिख लिया है, थोड़ा अच्छा प्लीज़ लिखता हूँ प्लीज़। कुछ स्पेलिंग मिस्टेक हुई है, जाने दो। Bye bye, the end.